दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 10 जुलाई को रविवार के दिन देवशयनी एकादशी है। यह आषाढ़ माह की एकादशी है। इसके बाद सावन माह लग जाएगा। अगर आप माँ लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं, यदि आपके जीवन में कोई संकट है, कोई परेशानी है या फिर आपके घर में सुख शांति नहीं है, तो इस एकादशी पर आप एक विशेष उपाय अवश्य करें। आपको क्या करना है, तुलसी का जो पौधा है वह भगवान विष्णु को अति प्रिय होता है। तुलसी के पौधे में आपको एक छोटी सी चीज़ डालनी है। आपको क्या करना है, तुलसी के पौधे में थोड़ा सा आप दूध ले लें और साथ में आप लाल कलर का धागा भी ले सकते हैं या फिर मौली भी ले सकते हैं। थोड़ा सा दूध, एक हल्दी की गांठ ले ले, साबुत हल्दी की गांठ का टुकड़ा। आपको क्या करना है, सुबह के समय ही जब आप माँ अपने घर में आरती करते हैं उसी समय तुलसी जी की भी आरती करें, उनके समक्ष दीप प्रज्वलित करें और तुलसी के पौधे, माँ तुलसी जी के पौधे में मौली बांध दें। अपनी मनोकामना को बोलकर मूली बांध दें, गांठ लगा दें और दूध और जो तुलसी हल्दी की गांठ ली है वह पौधे में जो मिट्टी है उस जगह में थोड़ा सा गड्ढा कर लें, फिर दूध और वह आप ने जो हल्दी की गांठ ली है वह और एक सिक्का भी आप रख के उसे दबा सकते हैं और अपनी मनोकामना को कह दें। अगर आपकी मनोकामना भगवान विष्णु अवश्य ही सुनेंगे। अगर भगवान विष्णु आपसे प्रसन्न हो गए तो माँ लक्ष्मी भी आपसे प्रसन्न होंगी और स्थायी रूप से आपके घर में निवास करेंगी। यह एक छोटा सा उपाय आपको करना है तुलसी के पौधे में। यदि आप यह कर लेते हैं तो आपके जीवन की हर मनोकामना पूर्ण होगी और भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। जय माँ लक्ष्मी। वीडियो पसंद आया तो लाइक।